हेलो एवरिवन वेलकम टू माई चैनल तो देखे फ्रेंड्स आज मैं आपको ये कलियों वाला बहुती सुन्दर सा टेबल मैट बनाना सिखाऊंगी फ्रेंड्स आप इसको टेबल मैट बना के भी यूज कर सकते हो थोड़ा सा बड़ा बना के पूजा का आसन भी बना सकते हो ये मैंने पूजा का आसन स्टार्ट कर रखा और ये चालिस हंदे से स्टार्ट कर रखा है मैंने तो काफी बड़ा ये बनके कंप्लीट होगा ये देखे यहाँ पे आप इसको कली हैं जो मल्टी कलर से भी बना सकते हो और आप इनको सिंगल कलर से भी बना सकते हो दो कलर से भी बना सकते हो अपनी 24 से आप इसमें कलर भर सकते हो देखिए हर कली के बीच में हमने डोरी का डिजाइन दिया है और फ्रेंड यह उपर फ्लावर यह देखिए यह मैंने इस कलर से बनाया इस टाइप से बनाया आप नजदेक से देख लीजिए तो बहुत ही सुंदर देखि तो देखिए इसमें मैं 40 फंदे से ही मैं आपको बताऊंगी क्योंकि फ्रेंड्स 40 फंदे का काफी बड़ा बनके कंप्लीट होगा और मैंने यह 40 फंदे से ही स्टार्टिंग कर रखी है तो आपको भी मैं 40 फंदे पे ही बताऊंगी यह देखिए सिंपल हम पहले एक नोट लगाने के बाद राइट हैंड में निडल ले लेंगे लेफट में अपना थ्रेड पकड़ लेंगे यह साड़ी चुन्नी से भी आप इसको बना सकते हो यह देखिए ऐसे हम इसमें फंदे डाल लेंगे यह मेरे पास पुरानी उंथी पतली थी तो मैंने इसको डबल किया है अ तो फ्रेंट्स मैं इसमें 40 फंदे डाल लूँगे यह देखिए ऐसे करके ऐसे बीच में से ऐसे हम इसको निकाल देंगे फिर खीज देंगे एक बार देखिए ऐसे ही सारे फंदे मैं इसमें डाल लेती हूँ तो फ्रेंट्स मैं इसमें 40 फंदे डाल लूँगे 40 फंदे डा 1 स्टार्टिंग करेंगे समय से 4 पंद बनेंगे दिए 40 पंद यह는 सर से हम यहां से स्टार्ट करेंगे यह देखिए यहां से बहुत ही सुन्दर इसकी शेप बनेगी तो दो फंदे मैंने यहां पर उतार लिए कि तीसरे फंदे से हम बनाना स्टार्ट करेंगे और यह पूरी रो में उल्टा उल्टा बना के कंप्लीट करूँगे ऐसे ही मैं फ्रेंड्स यहां तक इसको बना लेती हूं कि एंड में आ गई हैं दो फंदे इस साइड छोड़ देंगे और यहीं से वापस बोड़ जाएंगे फस्ट वाला ऐसे उतारेंगे और यह इस साइड से भी हम यह रो को उल्टा उल्टा बना के कंप्लीट करेंगे यह देखिए पूरी रो हमने ऐसे ही बनानी है दो फंदे हमने इस साइड छोड़ दिये दो फंदे हमने स्टार्टिंग में छोड़ दिये थे तो friends मैं इसको यहां तक ले आती हूँ ऐसे ही उल्टा उल्टा बनाके फिर मैं आपको इस साइड से दिखाऊंगे हमें कैसे बनाना है यह देखिए दो फंदे हमने पहले छोड़े थे दो हमने इस बार छोड़ दिये और हम यही से बापस से मुड़ जाएंगे ऐसे ही करेंगे friends दोनों साइड से हम दो दो फंदे छोड़ते हुए बिल्कुल बीच सेंटर में आ जाएंगे चार हमने दो दो करके इस साइड से छोड़ दिये एक बार दूसरी साइड से भी देख लीजिए ऐसे ही हम दोनों साइड से बराबर फंदे छोड़ते हुए बिल्कुल जब बीच में हमारे चार फंदे बच जाएंगे तब तक हम इनको ऐसे ही छोड़ेंगे फिर मैं आपको उपर का बताऊंगे जितने भी आपने फंदे डालने हैं friends डालेंसे पेर के हिसाब से आप ऽे फंदे डाले गई उड़东 ghosts पाइब हमने पाइल कुए door मांशे चोड़ने हैं कि एस साइड से भी देखे लीजिया पिए आप आप कि दो हमने पहले छोड़े थे, दो हम इस बार छोड़ देंगे और यहीं से वापस मुड़ जाएंगे दो इस साइड से और दो इस साइड से बिल्कुल बीच सेंटर तक आ जाएंगे उसके बाद फ्रेंड्स फिर मैं आपको आगे की कली बताऊंगी हमें कैसे बनानी है नो जोड़े इस साइड छोड़े फ्रेंड्स मैंने और यह देखिए एक, दो, तेन, चार, पान, छे, साथ, आठ और यह नो यह इस साइड से और यह बीच में चार फंदे हमारे बचे हुए हैं तो देखिए यह दो हमने बना लिए अब इस साइड से दो और हम यह बना लेगे द्यान से देखिए और हम यही से बापस मुड़ जाएगे यह ऐसे उतारेंगे अब उपर हमारे पास छे फंदे हो गए यह देखिए अब दो हम इस साइड से एड कर लेंगे ध्यान से देखिए जैसे हमने छोड़ दे थे ऐसे ही हम इसमें एड करेंगे यही से वापस मुड़ जाएंगे देखिए इस वाले को ऐसे उतार लेंगे दो, तीन, च्यार, पांच, छे, साथ, और आठ पहले छे थे दो हमने इस साइड से मिला गी तो हमारे आठ बन गई अब दो हम इस साइड से एड करेंगे उससे पहले देखिए फ्रेंट्स बीच में गैप आएगा तो गैप को भरने के लिए आप ऐसे बीच में सिफंदा उठाए और इसके साथ दो का एक कर दीजिए हमारा बीच का गैप खतम हो जाएगा फिर आप ये दो फंदे बना लीजिए और हम फिर से यहीं से वापस मुड़ जाएंगे एक बार ओर देख लीजिए दो तो फंदे जैसे हमने छोड़े थे फ्रेंट्स ऐसे ही हम इसमें एड करेंगे एंड तक हमने ऐसे ही करना है और ये हमारी कलीबन के कम्पलीट हो जाएगी ये देखे फिर से हम इसमें करेंगे उससे पहले अराम से ऐसे बीच में से एक फंदा उठा लीजिए आप और इसके साथ दो का एक करना मत भूलिए नहीं तो हमारे फंदे बढ़ जाएंगे दो फंदे का एक कर दिया और एक हमने रागे से ले लिया और यही से वापस पूर जाएंगे दो साइड से दो साइड से अब हम यह सारे इसमें एड कर लेंगे तो मैं इसको कम्प्लीट कर लेती हूं फिर मैं आपको आगे का बताऊंगी ऐसे ही हमने दोनों साइड से दो दो फंदे इसमें एड़ करने है इस साइड के ये दो लास्ट के बच गए इनको भी हम इसमे एक फंदा उठाएंगे गैब भरने के लिए और इसमें एड़ कर लेंगे ये देखिए किनारे बाले को हम सिधा बना देंगे इस side से हमने सारे ही फंदे इसमें add कर लिए हैं देखें friends लिफ के कितनी सुन्दर इसकी यहां से shape आई है अब देखें दो फंदे हमारे इस side से बचे हुए है अब यह देखें आप यह मद देखें कि यह खराब होगा इसके कटोरी जैसे shape आई है लेकिन friends जैसे ही हम यह उपर वाला flower बनाएंगे तो यह अपने आप ही shape में आ जाएगे इस side से हमने सारे इसमें ले लिए अब मैं इसको उल्टा उल्टा बनाके उस side लेके जाऊंगे तो मैं इसको यहां तक बना लेती हूँ यह देखें इस side में आ गई हैं लास्ट के दो फंदे हम इसमें add कर लेंगे फिर से हम अपना gap खतम करेंगे यह देखें किनारे बाले को हम सीधा बना देगे यह देखें friends कहीं पे भी आपको इसमें gap नजर नहीं आएगा यह बहुती सफाई के साथ आपका यह बनके complete होगा अब देखें दोनों side से हमारा बिल्कुल एक जैसा है लेकिन यह हमारी back side है यह देखें friends यहाँ से आपको पता चलेगा यह किनारी है अमने फंदे डाले थे यह सीधी side है और यह उर्टी side है तो यहाँ से हम अपना आप यह उपर का flower बनाएंगे इसमें तो flower कैसे बनाएंगे एक color मैं इसमें और add करूंगी यह देखें एक फंदा बना दिया इसको खीच देंगे green वाले को ध्यान से देखें और एक color मैं इसमें और add करूंगी यह देखें एक फंदा हम इससे बनाएंगे ग्रिन वाले को आप अंदर इसमें ऐसे दबा देजिए इसको भी दबा देजिए अंदर बैक साइड से और एक कलर हम इससे बनाएंगे एक फंदा थोड़ा सा मैं अंदर इसको और दबा देखते हूं फ्रेंड्स ताकि ये पक्का हो जाए आप इसकी नोट लगा लेजिए ये देखिए अब ये ग्रिन कलर हम छोड़ देंगे इसकी हम लीफ बनाई है उपर का फ्लावर हम ये दो कलर से बनाएंगे रेड और ये डार्क परपल ये देखिए मैं दो कलर ही लेके आगे चलूंगे ये देखिए एक फंदाई से एक दो तीन च्यार पान छे छे फंदे हमारे हो गए फ्रेंट ध्यान से देखिए साथ आठ नोव दस ग्यारा बारा तेरा चोदा पंदरा सोला सत्रा ठारा उननिस और ये बीस बीस फंदे फ्रेंट्स हम ये दूसरे कलर से बना देंगे बीस फंदे ये पीछे छोड़ देंगे और हम यहीं से वापस मुड जाएंगे ध्यान से देखिए ये हमारी सीधी साइट बनेगी सीधी साइट से जो जैसा वैसा ही बनाएंगे फस्ट वाले को उतार लेंगे ध्यान से देखिए थ्रेड को पीछे करेंगे पीछे से दूसरा आगे लेके आएंगे ये रो आपने हर बार ऐसे ही बनाने देखिए फिर इसको पीछे करेंगे इसको आगे लेके आएंगे जो जिस कलर का है हम उसी कलर से इसको बनाएंगे ये पूरी रो हम ऐसे ही बनाएंगे हर बार जो जिस कलर का होगा उसी थ्रेड से हम इसको बनाएंगे ये देखे 20 फंदे हम ऐसे ही बना लेंगे पिछे करेंगे पिछे से आगे दूसरे कलर का लेके आएंगे यह देखिए यह पूरी रोहम ऐसे ही उतारेंगे अब मेरा रेड है तो मैं रेड आगे लेके आएंगे यह देखिए पूरी रोहम ने यह ऐसे ही उतारने है आपने जो भी कलर लिये हो उसी कलर से आपको यह बनाना है यह देखिए किनारे का फंदा हम इसको पीछे करके और इसी धरेड से हम रेड से इसको हम सीधा बनातेंगे यह देखिए अब आ गई हम उल्टी साइड यह देखिए, यह लोग हमने उतार ली, इस साइड से देखिए, इस साइड से फ्रेंड्स हम अपने फंदों का कलर चेंज करेंगे, यह देखिए, यह मैं दूसरे कलर से बना दूँगी, इसको आप ऐसे आगे कर लीजिए, और यह मैं इस से कलर से बना दूँगी, सारे इकलर के फंदे हमने अब चेंज करने हैं यह देखिए इस साइड से हम अपने फंदों के कलर चेंज करेंगे दूसरी साइड से जो जैसा है हम वैसा ही बनाएंगे हर बार आपने इनको चेंज करना है यह बहुत सुनदर लगता है यह बनाने में थोड़ा सा आपको लगेगा इसमें टाइम लेकिन बनने के बाद यह बहुत सुनदर लगेगा अब यह देखिए अब कर वह कीओए फंद में पीछे छोड़ेंगे यह देखिए एक फंदा हमने छोड़ दिया यहीं से वापस हम मुड़ गए राइट साइड से देखिए फ्रेंट्स जो जैसा है जैसे मैंने पहले बताया था हमने वैसे ही इसको बनाना है यह अब इसको थ्रेड को पिछे कर देंगे पिछे से क्रोस करके दूसरा लेके आएंगे यह हम इस कलर से बना देंगे फिर पिछे करेंगे दूसरा लेके आएंगे वह हम इस कलर से बना देंगे जो जिस color का होगा मैं इस row को उतार के complete करूँगे ये देखिए इस side से ये row मैंने उतार ली है एक बार इस side से फिर से देख लीजे फिर मैं इसको complete करके दिखाऊंगे फिर से हम अपना color change करेंगे ये देखिए और एक एक फंदा छोड़ते हुए friends हम बिल्कुल उपर तक आ ज फंदों का color change करते हुए एक एक फंदा पीछे छोड़ते हुए उपर की तरफ आ जाएंगे ये देखिए मैंने उपर design बनाया है आप इसको plain भी बना सकते हो ये देखिए फिर से ये फंदा हम छोड़ देंगे इसी color के हमारे सारे फंदे छूटेंगे friends अगली बार जब हम छोड़ेंगे तो देखिए फिर से हमारा ये फंदा आ जाएगा तो ऐसे ही हमें एक फंदा छोड़ते हुए color change करते हुए बिल्कुल दो फंदे बच जाएंगे तब तक मैं ये सारे फंदे छोड़ लेती हूँ उसके बाद हम उपर का बनाएंगे ये देखिए friends जैसे ही हमारा उपर का फ फिर मैं आपको दिखाती हूँ ये देखिए उपर मेरे ये दो फंदे बच गए हैं ये सारे ही फंदे हमने के करके ये आप देख सकते हो छोड़ लिए हैं और ये देखिए friends ये हमारी लीव है इसमें इतनी बड़ी बनेगी ये देखिए हमारे पूरी निडल्स में यहां तक फंदे बिल्कुल अड़े हुए हैं और ये देखिए इसमें बिल्कुल यहां से निकलने को हैं तो बहुत बड़ा ये बनके कंप्लीट होगा ये देखिए उपर कहा फ्लावर हमने इसका बना लिया है अब ध्यान से देखिए थोड़ा सा इसमें चेंज आएगा दो फं दो फंदो का चेंज कर लिया एक हम आगे से लेंगे तो देखिए फ्रेंड्स इसी कलर का हम उठाएंगे फंदा एक फंदा बीच में से उठाएंगे और इसी कलर से बनाएंगे इस चीज का आप ध्यान रखिए जो पिछे है वही फंदा जैसे हमने छोड़े थे ऐसे ही हम वापस सब इनको लेंगे यह देखिया हमारा परपली ही आ गया यहीं से वापस में जाएंगे एक बढ़ने के लिए हमने फंदा भी उठा लिया इसको ऐसे उतार लेंगे पिछे लेके जाएंगे और पिछे से औरेंज आगे लेंगे ध्यान से देखिए थोड़ा सा चेंज है इसमें प्रेकी फूरा फ्लावर हमारा ऐसे ही बनेगा यह हमारे होगा अब फिर से देखिए देखें फिर से चेंज करेंगे यह ओरंज कर लेंगे ये हमारे पास दो थे, एक हमने पिछली बार उठा लिया था, तो हमारे पास तीन हो गए थे, ये देखें, इसी कलर का फिर हमारा नमबर आ गया, उससे पहले फ्रेंड्स हम एक बीच में से फंदा उठाएंगे, गैप भरने के लिए, और इसके साथ दो का एक हम कर देंगे, से ही सारे फंदे हम इसमें एड़ कर लेंगे, एक बार मैं और आपको दिखाऊंगी, ये देखिए, औरेंज हम आगे लेके आएंगे, राइट साइड से फ्रेंड्स जो जैसा है हमने वैसा ही इसको बनाना है, ये मेरी डबल ओन है, तो कई बार एक बन जाता है, एक रह जा किनारे बाले को हम सीधा बना देंगे, ये देखिए, हमारे आपे चार फंदे होगे, कलर हमने हर बार ऐसे ही चेंज करना है, फिर से देखिए, फिर से हम अपना कलर चेंज करेंगे, ये देखिए, फिर से देखिए, हमारा इसी कलर का नमबर आ गया, फिर से हम एक फंदा उठाएंगे, और इसके साथ दो का एक कर देंगे, ये देखिए, ये फंदे हमारे हो गए, यहाँ पे पांच, तो फ्रेंड्स हम सारे एक के करके, ऐसे ही ये सारे फंदे मैं इसमें एड़ कर लोगे, और ये देखिए, उपर से आपको दिखाई देगी, ये यहाँ पे हमारे फ्लावर की ये शेप बननी स्टार्ट हो गई है, एक एक करके हम हर बार ऐसे ही इस साइड से फंदा उठाएंगे, गैब बढ़ने के लिए ये देखिए, पूरा फ्लावर हमने कम्प्लीट कर लिया है, एक फंदा बेराई पीछे फ्रेंड्स बचा हुआ है, ये हमारी लीफ पनी है नीचे, उपर ये फ्लावर कम्प्लीट हो गया, आप देखिए, ये लास्ट वाला फंदा भी हम इसमें एड़ कर लेंगे, ऐसे ही हम अपने फंदों का कलर चेंज करेंगे, ये देखिए, तो मैं इसी तर ऐसे कलर चेंज करती हूँ, यहां तक आ जाओंगी, फिर मैं आपको आगे का दिखाओ, ये देखिए, एक फंदा ये बचा हुआ है, उससे पहले हम जैसे हर बार उठाया है, हमने गैप खतम करेंगे एक फंदा उठा लिया, इसके साथ दो का एक कर देंगे, ध्यान से देखिए, ये देखिए, लास्ट वाला फंदा भी ले लिया, अब तक फ्रेंड्स हम ये फंदा इसमें एड करके और वापस मुड जाते थे, लेकिन इस रो में हम आगे तक जाएंगे, फ्लावर हमारा ब बनाओ फ्रेंड्स कोई पी डिजाइन का बनाओ, जैसे आपको गैप लगे तो एक फंदा बीच में से उठा के गैप भर लीजिए, ये देखिए, और आगे भी हम इस रो में ऐसे ही ये फंदे बनाएंगे, कलर चेंज करते हुए, ये देखिए, इसमें हम बीच में कली के बीच में डोरी का डिजाइन बनाएंगे, ये देखिए, आप इसको प्लेन भी सिंगल बना सकते हो, जैसे उल्टा-उल्टा बनाते हैं, कोई भी कलर की आउट लाइन दे सकते हो, ये देखिए, सारे ही फंदे हम, ऐसे बना लेगे, एंड तक बिल्कुल, ये देखिए, अब आ गए हम सीधी साइड से, ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे बिल्कुल भी आपको गैप नजर नहीं आएगा, फंदे उठा के हमने, और गैप को खतम कर लिया है, आप देखिए, अब इस रो में, फ्रेंड्स, जो जैसा है, हम वैसा ही बनाएंगे, लेकिन थ्रेड हम अपनी तरफ ही रखेंगे, इसी साइड, और इसको ऐसे आगे कर लेंगे, और फिर इससे बनातेंगे, इससे क्या होगा, हमारी यहाँ पे डोरी बनती जाएगे, और इस dory के design को friends आप किसी भी चीज में आप डाल सकते हो स्वेटर में, केप में, सोक्स में, किसी चीज में भी आप ये dory का design ऐसे बना सकते हो बहुत ही simple है जो जिस color का होगा वेसे ही आप इसको बना देची ये देखिए, नस्दिक से देखिए यह पूरी रो हम बना के कंप्लेट करेंगे यह हमने सारे इफंदे एंड तक ऐसे ही बनाने हैं जो जिस कलर का होगा हम उसी कलर से बनाएंगे यह देखिए यह फ्लावर वाले भी हम ऐसे ही बनाएंगे इस डोरी को हम उपर तक लेकर आएंगे यह देखिए तो मैं इसको यहां तक इसको कम्प्लीट कर लेती हूं यह देखिए एंड में आ गई हूं बिल्कुल इसको हम पिछे करके इसको भी थ्रेट को पिछे करके इसको हम सिधा बनाएंगे अब हम क्या करेंगे फ्रेंड्स एक बार की कली हमारी बनके कम्प्लीट हो गई उपर भी हमने फ्लावर भी अलग बना लिया है अब हम दूसरी कली की यहां पर स्टार्टिंग करेंगे तो देखिए मैं यहां पर एक कलर और यूज करूँगी अगर आपको एक ही कलर से बनानी है तो आप यह ग्रीन वाला कलर ही जो मेरा है इसी कलर को उपर लगा लीजिए मैं आपको एक कलर और बताऊंगी तो देखे आप इसकी यहाँ पे नोट लगा लीजिए और यह ऐसे टाइट करके अंदर दबा लीजिए इनको यह देखे और यह सारे इफन दे हम पिंक कलर के मैं बना लूँगे इस रोको मैं यहाँ तक बनाऊंगे मैं इसको कर लेती हूँ और यह देखे एंड में आ गई हूँ मैं विल्कुल यह हमने इसमें अपना कलर लगा लिया है यह देखे अब हम क्या करेंगे फ्रेंड्स अभी हम फंदे नहीं छोड़ेंगे इस रोको भी मैं पूरा उतार के कम्प्लिट करूंगे तो मैं इसको उस साइड तक बना लेती हूँ यह देखे इसको हम सिधा बना देगे यह देखे फ्रेंड्स दूसरा कलर हमने लगा लिया है अब हम इसमें यहां से स्टार्टिंग करेंगे फिर से हम इसमें यह देखिए बैक साइड है दो फंदे मैंने उतार लिए और यहां से हम इसको बनाना शुरू करेंगे दो फंदे इस साइड छोड़ दिए और दो फंदे मैं इस साइड छोड़ दूँगी जैसे हमने फ्रेंड्स यह नीचे वाली देखे फ्रेंट्स जब हमारा ये फ्लावर बना था तो इस कली का देखिए अपने आप ही सारा जोल निकल गया अब आपको ये ऐसे दिखाई देगा तो आप ये मत सोचना कि ये खराब हो गया तब ये कली बनेगी तब ये फ्लावर की शेप ऐसे अपने आप ही ये खुल जाएगा ऐसे ही अपनी शेप में आ जाएगा जैसे मेरे ये आयोगे है अब देखें ये कली की स्टार्टिंग है तो ये ऐसे यहां से मुड़ी हुई है जैसे उपर यहां पर फ्लावर बनेगा तो ये भी अपनी शेप में आ जाएगी तो फ्रेंट्स जब आप ऐसे बनाओगे इसको कंटिनू तो इस टाइप की इसकी लुक आएगी बहुत ही सुन्दर ये बनके कंप्लीट होगा और अपनी च्वाइश से आप इसमें जितने मर्जी कलर भर सकते हो तो फ्रेंट्स आप कोई डिजाइन कैसा लगा मुझे कोमेंट करके जरूर बताईए और अगर आप कोई डिजाइन पसंद आया हो तो प्लीज इसे लाइक कर दीजिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए बैल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि मेरी नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले तो मिलते हैं फ्रेंड्स नेक्स्ट वीडियो में नई डिजाइन के साथ थैंक यू